की है आज की रिसीपी में बनाते हैं डाल मंकिन और दाल मंकरी बहुत ही स्वादिश्ट बनती हैं है कि अगर आपको दाल मंकरी बनाने की रिसेपी पसंद आज तो चैनल को लाइक हैं य्यून प्रिस्क्राइब कर दें गर्व पाइल रसी में फिर से स्वागत है आपका आज में बनारी हो दाल मखनी दाल मखनी बनाने के लिए मैंने लिया है आप काली उड़द डाल इदाल साबुत है कि यह दाल 200 ग्राम है और साथ में राजमा यह 50 ग्राम है दोनों को मैंने अच्छे अब डाल को मैंने कुकर में डाल दिया है अब इसमें थोड़ा नमक एड़ करते हैं फिर इसमें पानी डालेंगे मैंने दाल में पानी डाल दिया है और पानी दाल से दो इंच उपर होना चाहिए अब इस पे ढखकर लगा के बोईल करते है मैंने गेस पे कुकर को रख दिया है एक सिटी आने तक गेस का फ्लेम को फूल रखेंगे बाद में गेस का फ्लेम को मीडियम कर देंगे और पांच सिटी आने तक वेट करेंगे एक सिटी आ गई है अब गेस का फ्लेम को मीडियम कर देंगे इस दाल को गलाने में थोड़ा टाइम लगता है उसमें नॉर्मली हम धर में डाल बनाते हैं उसमें टाइम नहीं लगता है वो जल्दी बन के तियार हो जाती है मैंने टोटल 6 सिटी लगा लिया है एक बार इसे चेक कर लेते हैं हमारी दाल तो अच्छे से गल चुकी है लेकिन अभी तियार हुई नहीं है अभी लेकिन पूरी तरह से तैयार नहीं हुई है अभी अब थोड़ा इसमें पानी डालते हैं आधा गलास इसको फिर से गेस पर रखते हैं पांच मिनिट के लिए धिमी गेस पर इसको पकने देंगे इसमें धकन्नी लगाएंगे ताकि दाल हमारी अच्छे से गोट जाए जितना अच्छी तरह से दाल गोटेगी उतने अच्छी हमारी दाल मखनी बनके त्यार होईगी और दाल मखनी बनाने के लिए दाल को अच्छी तरह से गोटना बहुत जरूरी है और इसको बीच बीच पे हिलाते रहें नहीं तो नीचे से चिपकने लग जाती है और ये दाल बोछ इस्टिकी होती है इस वज़र से इसको हिलाते रहें देरे देरे जब तक हमारी डाल गुठ दी है तब तक मैं मसाला रेडी कर लेती हूं मसाला के लिए मैंने लिया है तीन टमाटर एक छोटा अद्रक टुकड़ा एक हरी मिर्ची थोड़ा लसन इन सभी को मिक्सी से पीस के पेस्ट बना लेते हैं अगर आप लैसों प्याज नहीं खाते हैं तो लैसों प्याज को स्किप कर सकते हैं अब चाहे तो प्याज भी डाल सकते हैं दाल के गरम होने के लिए रख दिया है तेल आदा चमचा है अब इसमें मसाले को भूनते हैं तेल भी गरम हो गया है इसमें टुकड़ा दाल चीनी एक तेज पत्ता थोड़ी सी हींग आज को मैंने धीमी कर रखा है एक चमच कस्मेरी लाल मिर्ची अब इसमें टमाटर को डाल देते हैं यह पीस रखा है इसको अच्छे से भून लेते हैं इसमें एक हरी मिर्ची को मैंने लम्मे लम्मे काट रखें इसे भी डाल देते हैं अब इसमें थोड़ी मसाला डालते हैं नमक स्वाद अनुसा क्योंकि नमक मैंने पहले डाल में भी डाला था तो ध्यान से डालें इसमें हल्दी डालते नहीं आदा चमच सुखा धनिया पाउडर आदा चमच किचिन किंग पाउडर इसको भी अच्छे से भून लेंगे मसाला हमारा भून चुका है और कलर भी अच्छा आया है कलर देगी मिर्च की वज़े से आया है अच्छा अब इसमें डाल को डाल देते हैं अब इसमें थोड़ा पानी डालते हैं और इसको अच्छे से बोल कर लेगते हैं दाल मखनी हमारी बहुत ही स्वादिस्ट बनेगी इसमें थोड़ा सा दूद्ध एड़ कर देते हैं आदा ग्लास के असपास और इससे दूद्ध डालने के बार और इसको कंटीनियों इलाते रहेंगे नहीं तो दूद्ध फट सकता हैं आप इसमें थोड़ा बटर डाल देते हैं क्योंकि दाल मखनी मखन की वीना अधूरी है और बटर के वेगर दाल मखनी अधूरी होती है इसलिए इसमें बटर डालेंगें आपके इच्छानों सा डाल सकते हैं बटर को भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं दाल में अब इसमें थोड़ा कस्तूरी मेथी डाल देते हैं ये तेज़ पत्ता को साइड में निकाल देते हैं इससे दाल मखनी में फ्लेवर बहुत अच्छा हैगा कस्तूर मेथी से लास्ट में करम मसाला थोड़ा सा और दाल मखनी हमारी बन के रेडी है अब थोड़ी फ्रेस मलाई डाल देते हैं दाल हमारी मार्केट जिसे बन के त्यार है दाल मखनी हमारी मार्केट जिसे बन के त्यार हो गई है अब गर्मा गरम दाल मखनी राइस या फिर परांठे या फिर नान के साथ सर्फ कर सकते हैं